आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि which of the following actions involves a push, right. नीचे चार अलग सिनेरियो दे रखे हैं और पूछा है कि इनमें से कौन सा एक्शन push का है, राइट। इसके लिए पहले हम पहले push डिफाइन कर लेते हैं। push क्या होता है? push एक टाइप का फोर्स एप्लीकेशन है जिसमें हम किसी ऑब्जेक्ट पे इस तरीके से फोर्स लगाते हैं कि वो हमसे अवे जाए, राइट, हमसे दूर जाए, उसको हम क्या कहते हैं? push. वेयर एज पुल क्या होता है? किसी ऑब्जेक्ट पे हम इस टाइप से फोर्स लगाएं कि वो हमारे तरफ मूव करे। ये push और पुल की basic डेफिनेशन है। तो हम एक एक सिनेरियो को इधर देखते हैं, राइट। पहला जो केस है इसमें ये जो पर्सन है वो इस कार पे इस तरीके से फोर्स लगा रहा है कि ये इससे दूर की तरफ जाए, राइट। ये अपने हैंड से इस डायरेक्शन में फोर्स लगा रहा है तो ये कार इससे दूर जाएगी, तो ये एक push का एग्जाम्पल है, करेक्ट। दूसरे केस में देखा जाए तो ये दोनों लोग इस टाइप से इस रोप पे फोर्स लगा रहे हैं कि ये इसकी तरफ खींचे, राइट। ये टग ऑफ वॉर का क्लासिक एग्जाम्पल है। ये दोनों पर्सन एग्जैक्टली ऐसे फोर्स लगा रहे हैं कि ये रोप इनकी तरफ आए, तो ये किसका एग्जाम्पल है, push या पुल का? ये पुल का एग्जाम्पल है। सेकंड केस में एक माउंटेन हाइकर है, वो अपने इक्विपमेंट से रॉक में फंसा के एक ऐसा फोर्स लगाएगा ताकि रॉक इसकी तरफ आए, ताकि ये ऊपर की तरफ क्लाइंब कर पाए, राइट। ये भी एक पुल का एग्जाम्पल है, करेक्ट। और इस केस में भी ये जो क्रेन है इसमें ये जो लगा हुआ है इसका अटैचमेंट है, ये इस वेट को उठाने के लिए फोर्स लगा रही है ताकि ये इसको पुल कर पाए, ये इसको अपनी तरफ लानी चाहती है। क्या इसको ये गिराई? नहीं, ये सही है, ये इसको अपनी तरफ, तो ये भी किसका एग्जाम्पल है? पुल का। देखो इनमें से कौन सा ऑप्शन है जिसका जो push का एग्जाम्पल है? हमारा पहला केस।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।